नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का जी मंधिप्रदेश अतीज कर देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ की तिदिक्षित 24 की सरकार में हम आपको हर दिन एक सीट का पूरा सटीक विश्यलेटर बताते हैं और इसी कड़ी में आज बात करेंगे राजकर लोगसबा सीट की प्रदेश की विआईपी सीट माने जाने वाली राजकर लोगसबा सीट पर भी सब की नज़र है क्योंकि चंबल और मध्य भारत अंचल में आने वाले राजकर लोगसभा संसद्य क्षेत्र का इतिहास बेहत दिल्चस्प रहा बीजेपी और कॉंग्रस से जादा राज़ परिवारों का दबदबा देखने को मिला कॉंग्रस के दिगज नेता दिगविजय सिंग और उनके परिवार को इस ख्षेत्र में सीधा दखल माना जाता है तो पिछले कुछ चुनावों में यहाँ बीजेपी का भी अच्छा खासा दबदबा देखने को मिला है ऐसे में सवाल है कि आखिर 2024 में जन्ता का मूड क्या है और कौन से मुद्दे नेताओं पर भारी पढ़ने वाले है 2024 की सरकार में आज बाद इसी मुद्दे पर लोगसबद चुनाव के लिए 7 मई को राजगर सीट पर भी मतदान होगा और ये सीट मध्द प्रदेश की वियाईपी सीटों में शुमार है और इस सीट पर मुकाबला तब और दिल्चस्प हो गया जब इस सीट पर लंबे समय के बाद कॉंगरस के दिगज नीता दिगविजय सिंग उतरे है वही उन्हें टकर देने के लिए बीजेपी ने रोड मल नागर को चुनावी मैदान में उतारा राजगर में पिछले एक दश्रक से बीजेपी जीत रही है ऐसे में कॉंगरस ने सीट को दोबारा हासिल करने के लिए एक बार फिट दिगविजय सिंग को आगे किया है चुन्ता बढ़ा रहा है क्योंकि अगर वोटिक प्रतिश्रत कम रहा तो इसका नुकसान दिगजों को अपनी अपनी सीट पर होगा दिगविजय के सामने यही चुनावती है कि उन्हें राजगर लोगसबा सीट अच्छे मतों सिर्वीत कर देनी होगी राजगर में दिगविजय सिंग ने माहौल तो अच्छा बराया है कॉंग्रेस फाइट में भी नज़र आ रही है लेकिन सिर्फ नज़र आने से काम नहीं चलने वाला क्योंकि बीज़ेपी भी यहां दिगविजय को बराबर की फाइट देती नज़र आ रही है यह तो कॉंग्रेस के नेतरत को विचार करने के आऊ सकता है मैंने सदेव कॉंग्रेस पार्टी के कारिकर्टा के रूप में और प्रतिनी दी के रूप में जो मूल सुविधाएं हैं राजकर संसे देशित की उन पर जादा ध्यान दिया है राजकर, सिचाई, पेजल, शिक्षा और स्वास्त इन पर में ध्यान दोंगे जो प्रत्याशी आपके सामने उने क्या कहना चाहेंगे शुब काम रहे दिग्विजे सिंग जिस तरह से लोगों को उनका आखरी चुनाव की भावो का पील से खीशते नजर आ रहे हैं अगर राजकर की सीट पर उसका असर नहीं हुआ और लोगों ने बंपर वोटिंग नहीं की तो फिर कॉंग्रेस और दिग्विजे सिंग के हाथ से राजकर सीट जीतने का गोल्डन चांस फिसल सकता है क्योंकि दिग्विजे सिंग के सीट से नदारत होने के बाद बीजेपी ने यहां अच्छी पकड बना ली है देखना होगा कि इस बार राजकर की जनता किसका साथ देती है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया और चर्चा करने से पहले आपको राजकर लोगसभा सीट का सियासी गड़त बता देते है मद्धप्रदेश की वी आईपी सीट मानी जाती है राजकर और राजकर का इतिहास बेहत दिल्चस्प रहा है बीजेपी कॉंग्रेस से जादा राजच परिवारों का यहां पर दबदबा देखने को मिला और कॉंग्रेस निता दिविजे सिंग का क्षेत्र में सीधा दखल भी देखा गया पिछले कुछ चुनावों में बीजेपी का यहां पर अच्छा खासा दबदबाब की रहा है और अब आपको राजकर लोगसभा सीट का वोट प्रतिश्रत भी बता देते हैं साल 2014 की बात करते हैं तो बीजेपी को 69.03 प्रतिश्रत भोट यहां पर मिला अब इस सीट को लेकर के नेताओं का क्या कहना है उसको लेकर के हम चर्चा भी करेंगे खास महमान जुड़ गए हैं करनल इशान जो की प्रवक्ता है बीज़ेपी के निलाब शुकला जी प्रवक्ता है कॉंग्रिस के सुरेश शर्मा जी वरिष्ट पत्रकार है आप सभी का ब राजगर में आज क्योंकि बहुत से सियासी कारिक्रम ते इसलिए मिरसाथ भारतिय जनता पार्टी कॉंग्रिस पार्टी के कुछ नेता मौजूद हैं वो क्या सोच रहे हैं अपने राजनेतिक दल को लेकि क्योंकि होट सीट है और जनता से ज्यादा नेताओं का कॉंफिड पार्टी ने जो काम किये उस काम के आदार पर नीचे तक जा करके जनता के बीच में जा रहा है तो जनता ने जो आवाज दिए वो इसपस्ट बहुमस की लग रही है और भारतिय पार्टी को भारपूर आशिरवाद मिल रहा है विकास हुआ है आपको लग रहा है आप बता पूरी तरीके से इन से उप चुकी है आप जहां भी जाईए गाव शहर नगर रोडमली का भारी विरोध है क्योंकि ये सांसद जी ने अपने कारिकाल में पांच कामों को निगिना पाए पांच काम भी नहीं गिना सकते रोडमल लागाज ये आप गिनवा दीजे हमारी जनता देख लिए आपको राजगर जिले में पांच नदियां बेती ही सधियों से साथ साल में कांग्रेस ने एक भी नदी को निरोका भारती जनता पार्टी ने पांचों बड़े बांध बांध कर 22,000 करोड के वो पूरे राजगर जिले को पीटे का पानी हर खेत को पानी पोचा है आईवे हमारा सारे तूटे पड़े थे दिख्वीजी सिंग के कारिकाल 20 साल के इनके जब 10 साल कारिकाल था एक सडक थी न बिजली था न पानी था आज सारे आईवे कंप्लीट होगी हमारा गाओं-गाओं में पक्की रोडे दी हमने कि किसानों को सम्मान नीदी दे रहे है याने भारती जनता पार्टी विकास और विरासत को लेके आगे बढ़ रही है एक और बात यह मैं आप आगे आईगा यह इतनी गाये सडकों में रहती है मैं खुद रास्ते से अभी आई हो सडक पार्टा की देने दिख्गी राजा की दिख्गी राजा जी गोमाता जिस ज कि अएगा मुद्दें राज़गे मैं मुद्दा है यहां पर सिक्षा का स्तर जो लगातार गिरता जा रहा है माननी राया साब ने यह आपर हर पांच किलोमेटर के चेतर में हाइब वन्हाएते सिक्षा के लिए काम किया था लेकिन भारती जंता पार्टी के साशनकाल ने वहोद है कि शिक्षा का इस्तर लगातार गिरता जा रहा है जू टीचर है वो time पर नहीं पोशन पात καई थे स्कूल time पर नहीं खुलते हैं यहाँ पर दूसरी बात है मेरे हैं माननी ROYA साब के कारी कारेकाल में तालाब बनाने का इमाध्यम से इनके नेता अभी इनके किस्प्रकार से एक दलित महांod करने के बहुत की यहां है किन्य सब्दों को उपयोग करें रहे हthought इनके जो नेता है दिग्विय सिंग जी जो चुनाव लड़ रहा है इस राजगर लोग सभा से इनके द्वारा किस प्रकार से धलितों का अफमान करना महिलाओं का अफमान करना कैसे कैसे सब्दों का उप्योग करते थे ये लोग और किस सब्दों का उप्योग करके अफमान क सब्सक्राइब करेंगे हैं करना लिशान जी आपने सुना होगा कि यह भी कहना है लोगों का कि अब सिक्षा का इस्तर गिरता जा रहा है स्कूल पर ना तो टीचर्स पहुचते हैं ना सिक्षा प्रॉपर हो पाती है क्या कहेंगे मेरे क्याल से करती आप कार्यकरता थे जो की बात कर रहे थे उसटेंग पर शिख्षा के स्तर की बात कर रहे थे वह आज की तारिक में 2023 तक में एक तीन पांच परसेंट हो गए थे और नए विद्याले भी खुले नए शिक्षकों की नियुक्ती भी हुई है और शिक्षा के स्तर में अगर बदलाव नहीं आता तो हमारे प्रदेश के इतने सारे बच्चे जो विभिन प्रतियोगी प्र अगर हम पिछले साल का देखते हैं कॉलेज में एड्मिशन को ले करके कितनी बार वहाँ पर कॉलेज में एड्मिशन के लिए बार-बार राउंड चलाएगा लेकिन फिर भी बच्चे एड्मिशन लेने को तयार नहीं थे क्या वच्छा है उसके पीछे कि वजय का जहां तक सवाल है कि एक जो मानसिक्ता सभी प्रदेशों में हैं खाली मर्दिप्रदेश की बात नहीं है जो भी बच्चा 12 पास करता है 12 के बाद या बड़ी-बड़ी युनिवस्टी की तरफ उनका एम होता है या बड़े-बड़े इंजिनिरिंग कॉलेज की होता है इसलिए उन कॉलेजेज और उन इन्वस्टी की तरफ लोग जाते हैं क्योंकि बहतर शिक्षा उनको लगता है कि वहां पर प्राप्त होगी लेकिन इसका मतलब ये कत्ता ही नहीं है कि मध्य प्रदेश में शिक्षा का सुधार नहीं हुआ है जो भारती जनता स्कूल बनाए गए तो ये सब शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए और जो ये राज बंटादार हो रखा था पिछले वर्ग में आथा तहा उसको बदलाव आया है जो बरबादी हो रखी थी जो बीमारू हो रखा था जुस्तरा से आप कह रहे हैं उसमें बदलाव करने क कोशिश की गए मैं लोटूँगे निलाब जी आपके पास भी सुरेज जी आपके पास भी लोटूँगे एक बार फिर से प्रेणा का रुख करना चाहूंगे प्रेणा जानकारी दीज़ेगा बिल्कुल मैं और बादसीत करूँगी केती क्योंकि और भी लोग इस वक्त हमारे साथ मौझे दादा आप आएगा आगे और क्या करते हैं आप बताएगा आपके मुद्दे क्या होंगे इस बार लिए तो पर दादसीत करते हैं मेडम और हमारे तो केवल एक राष्ट के लिए एक सनातन और राष्ट के लिए इसमें जाती बाद को अलग आठके केवल मोधी चाहिए इस देश को मोधी जैसा प्रदान मंत्री निया मोधी चाहिए क्या ते इसको बिल्कुल मोधी कि इसलिए जरूरवत है कि यहां को रोजगार क्योंकि अभी भाया ने बोला था कि इहां पर शिक्षा नहीं है और भाजपा ने सिख्षा दी नहीं है तो में इनको बताना चाहता हूँ कि भाजपा ने शिवराचिंग चुवान जो पुरू मुकमंत्री थे उन्होंने सीको कमाओ जैसी योजना हमको दी थी उन्होंने हमको युवा इंटर्शिप जैसी योजना दी थी तो इनसे पूछना चाहता हूँ क्या वो इनने फॉर्म नहीं डाले थे क्या ये नहीं आये थे हमारे यहाँ पर मेडिकाल कालेज खुल रहा है तो उसमें हम सब पढ़ने जाएंगे मुझे लगता है आपको बेरोजगारी का दर भी पढ़ना चाहिए मध्यप्रदेश में बेरोजगारी किस कदर है आपके कुछ सवाल है क्या जी मेरे सवाल दो है आदरणी से जो इनने बोला कि दिख्विय सिंग जिने पट्टे बाट दिये थे ठीक दिख्विय सिंग जिने पट्टे बाट जनतने नकार दिया थे हम शुकार करतें दिख्विये सिंग्जों को हम शुगार करते हैं, नकार दिया, कॉंग्रस पार्टी को नकार जब आज 22 साल से बाजब के सरकार इनने गायों के लिए क्या किया है, पेली बात, और दूसरी बात जो दलीतों की बात कर रहे था हमारा आधरनी, कि यूटूब अटोरे जी नहीं तो जो पट्टे दिया थे राजा साम ने, SCST के लोगों को, गरीब पिछोड़ लोगों के जो छोटे लोग रहे था, गाहों में उनका पास जमीन है नहीं रहती थी, अगर उनको जमीन दे भी दी दो दो भीगा, तो कुन सा गुना कर दिया, आज भी दबंगों को पास गाह आप दलितों की बात मत कर रहे हैं, घर की दूकरा नहीं छोटा हूंडे, घर की दो. आप बोल रहे हैं, कि आप जो भी ओच्पारती व के लोगो पार्टी, दो गाहे की नाम पर राजनिती कर रही है, आएतनी गाहे सडकों पर घूमती नहीं को कर रिवाई, भी है। कांगरेस ने उस समय में जो गोचर जमीन थी जो गोमाता की होती है उनके पट्टे जो बैपारी बरक को हमारे देवजैसिन की कर चुके हैं इसलिए गोमाता गांगां घूम रही है लेकिन अब की बार जब मोदी जी की सरकार आएगी एक एक जमीन को हम लेंगे और गोवसाला दोबारा बनाएंगे गोचर भी खोलेंगे मेरे को लगता है इससे पहले भी बहुत दावे किये गाजी देखिए मद्ध्य प्रदेश में गोवसाला के नाम और राम नाम पे बारती जनता पार्टी राजनेती करती है माननी हमारे पूर मुक्की मंद्री कमल नाज जी ने सबसे पहले आकर उन्हें ने किया और गोवसाला के लिए उन्होंने फंड अवेलेबल कराया और उसको दुगना कर दिया विल्कुल ठीक है प्रेड़न में लॉटूंगी आपके पास निलाप शुकला जी 33 साल बाद एक बार फिर से राजकर्ण के राउंड पर उतर रहे है दिख विजए से आपको क्या लग रहा है कितनी वजबूती है इस बार कॉंग्रेस के पास क्यूंकि जनता के कई मुद्धे हैं ही देख रहे था आपक्की चेलन पर ना रख्रोशे जनता के अंदर मूल हम सभी दाउ कई लेकर इस्कुल इस्कोलों को लेकर सडक को लेकर पानी को लेकर और मत्रे पदेश में भगवान वरोसरे है इस्क्षा वेयर स्कुलों मैं सेरा NUSK अए पर दस हजार से जादा ऐसे सुने जाए एक सिक्षक के भरोज चलता है। यह पिर हाली आखड़े बता रहा हूं, मैं थर्चित अत्कत्य के साथ कहता हूं, बुली मिला कि सिक्षक इस तरह मद्द बेपे काफी गिरता हुआ जा रहा है। राजगड़ के हम बात करें, मैं बूल बूल सुविदाओं से राजगड़ जूज रहा है। आप दस साल से वहाँ पर जो सांसद रहा है। आप खुल ही देख रहे हैं जनता किस तरह से उनके खिलाब आवाज उठा रही है। किस तरह उनसे तरस्त है। निश्चित उसे दिग्वेशिंग जी का घरश चेत्रे पेली वार मां से सांसद भी बने है। और उनमें एक उमीद लोग देख रहा है कि दिग्वेशिंग जाएंगे वापस यहाँ पर एक काया कल्प होगा। गाया की बाते करते हैं इनको गोपे सियासत करना है। गोपे सेवा नहीं करना है। अब ये निकले मोधी की गारंटी को लेकर सवाल गारंटी उसकी मानी जाती है इसकी पुगानी गारंटी आप पूर्णों जनता सवाल तो पूछेगी कि आपने गारंटी दी थी परती वचे दो कुरूड नोगर देने का उसका क्या हुआ एक के बदले सा दस सल लाने की बात क पूछों गली जीतु पटवाजी के बैयां को ठोल मरूर के पेश किया गया इक अश्चा जानता है किसी वक्ति बात करने की इच्चा नहीं होती है इसमें हमारा कोई रस नहीं है उसको आवाइड करते हैं तो उसको तोड़ मॉड़ा के पेश किया गया मात की अन्ता पड़िए मैं जब जो किरूँ यह मुद्दा भी नो चुकी तो छोटी छोटी बाते पकार रही अब हम बाते करें महिला की बात चेड़ दी द्रम रेवना क सब्सक्राइब करें मैं उस बात में बिल्कुल आपको नहीं टूकूंगे आप बात करिए इसके लिए वोट वांग रहे थे इसके 25 के असपास वीडियो है चूटी बच्छोटी कि मैं सुरेश शर्मा जी आपके पास आती हूँ बस एक चुटा सा रियाक्शन इस पर ले ल पूछना है करनले शांट जी ने जो बोला कि जीतु पटवारी जी के बोल चाल की भाशा देकि एक चीज समझनी चाहिए कि आप एक आश्टी दल के प्रदेश अध्यक्ष हैं आपके शेत्र की बोल चाल की भाशा आप मीडिया के सामने अगर बोल रहे हैं तो वो आप किस पुदेश्य से आपने बोला ये खाली बात को घुमाने की बात है कि बोल चाल की भाशा ये पूर्ण रूप से एक दलित महिला का अपमान किया है बलकि मैं कहूंगा पूरे नारी समाज का प्लस दलतों का दोनों का अपमान किया है सुरेश शर्माजी थोड़ा वक्त कम है मेरे पास सुरेश शर्माजी से अभी मैंने एक भी सवाल लिला है सुरेश शर्माजी अगर हम बात करते हैं राजगर सीट की यह हौट सीट है व्याइपी सीट यह भी मानी जवा रही है क्योंकि दिगविजय सिंग एक बार फिर से इमोशन पर लड़ा जा रहा है देश को क्या करना है उसकी रणनिती तै हो रही है दो हजार से तालिस का देश कैसा होगा इसकी चर्चा चल रही है व्यक्तिगत इमोशन की बात नहीं है जहां तक दिगवेजय सिंग जी का प्रश्ण है तो वह उनिस सो इंक्यानवे में और प्रश्ण हर थी 400 सीटे आई थी जब राजीव गांदी जी को उस समय जीते थे और जब वह जीत करके गए उनिस सो इक्यानवे में तो शायद आपको जानकारी में होगा और सकता है मेरे मित्रों को भी जानकारी में हो मातर 1470 बोटों से चुनाव जीत करके गए थे वहां से पारलियमेंट की जो सीट है वो 1470 बोटों से जीतने का मतलब तो हरने के बराबर ही होता है फिर आपके सामने एक तथ्यात्मक बात कहूंगा यह सब राजनितिक बाते हो रही थी इसका कोई लेना देना नहीं है बीजेपी ने बीजेपी ने पिछले दो चुनाव जीते हैं पिछला चुनाव जीता है 3,31,000 से 4,31,000 से पहले बाला चुनाव जीता था 2,88,000 से टीकट पर जीते थे तब भी वो 36,000 बोटों से जीते थे कोई भी कोई भी लोग सभा का चुनाव कॉंग्रेस पार्टी एक लाख बोटों से नहीं जीती है इसलिए ये इसलिए राजगर करनाटक के बसंतकुमार पंडित थे मंभई से चुनाव जीते इसलिए यह जो मानशिक रूप से विदीशा और राज़गाड यह मानसिक रूप से जनसंग की सीट है यानि जनसंग भी न काओ यह काओगी हिंदुवादी सीट है इसलिए यहां तो यह माना जा सकता है कि डगर उतनी आसान नहीं रहने वाली है चुनौती यहां पर दिग्विजे सिंग के सामने भी बहुत जादा आप तीनों कमारे साथ इस चर्चा में चुड़ने के लिए और चौबीस की सरकार में फिलाल इतना ही आप देखते रहें जी मंध्य प्रदेश चत्वीज़कर